राश्ट्रपती द्रोपती मुर्वू ने गुरुवार को राश्ट्रपती भवन के दो हॉल का नाम बदलने का एलान क्या है अबसे दर्बार हॉल को गंतंत्र मंडप और अशोख हॉल को अशोख मंडप के नाम से जाना जाएगा इसे लेकर राश्ट्रपती सचीवाले की तरों से प्रेस रिलीस चारी की गई है रिलीस के मुताबिक राष्टपती भवन के परिवेश में भारती सांस्कृतिक मुल्यों और प्रकृति की जलक दिखाई दे इसलिए दोनों हॉल के नाम बदले गए हैं Release में कहा गया है कि राश्टपती भवन जो कि भारतीय राश्टपती का कारलय और आवास है वो देश का प्रतीक है और लोगों की अमूल्य धरोहर है उसे में लगातार कोशिशे की जा रही है कि राश्टपती भवन में भारतीय संस्कृति की जलक दिखे इसे लेकर कॉंग्रेस मासची उप्रियंका गांधी ने पीएम नरिंड मोदी पर तंच कस्तेवे कहा कि इस देश में दर्बार का कॉंसेप्ट नहीं है लेकिन शेहनशा का कॉंसेप्ट है रिलीस के मताबिक दर्बार हॉल में नेशनल अवर्ड दिये जाने जैसे एहम समारों और उसव अयुजित किये जाते हैं भारती शासकों और बृटिशर्स की तरफ से लगाये जाने वाले दर्बार और सभावों के नाम पर इस हाल को दर्बार नाम दिया गया था लेकिन 1950 में देश के गंतंत्र बनने के बाद इस नाम का उचित्य नहीं रहे गया इसलिए इस हाल के लिए गंतंत्र भवन सटिक नाम है इसी के साथ बने रहे ही राजटर्मा टीवी के साथ पहने बाद हुआ है झाल झाल